Hello guys, welcome back to our channel CSE concepts with Parinita. Guys, अभी अभी gtu का एक सर्कुलर आ गया है आपके कॉलेज के रीओपनिंग को लेके। तो गाइस, कल ऑलरेडी मैंने न्यूज़पेपर के हिसाब से आप लोगों को एक न्यूज़ दी थी, करंट न्यूज़, कि गुजरात के सारे कॉलेजेस जो है उनके फर्स्ट ईयर का रीओपनिंग इस मंडे से होने वाला है, ऐसे उस न्यूज़ में लिखा हुआ था, राइट। बट आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज थे कि gtu का सर्कुलर नहीं आया है। सो फाइनली gtu का वो सर्कुलर आ चुका है। इसमें डिटेल में देख लेते हैं कि कब से आखिर रीओपन होने वाला है, कौन से कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस है, हॉस्टल खुलेंगे या नहीं, किस तरह से खुलेंगे, ये सारी चीज़ें gtu ने ऑफिशियली बता दिया है। जो gtu अफिलिएटेड जितने भी कॉलेजेस है वो सबके लिए लागू पड़ेगा, ठीक है। तो डिटेल में देख लीजिए क्या-क्या चीज़ें हैं और वीडियो को LIKE कर दीजिएगा, अपने सारे gtu फ्रेंड्स के साथ SHARE कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, first point is the physical or offline teaching classes for students of all the institutes will commence from 8 to 2021 for first year students of all the courses. तो अगर आप gtu affiliated किसी भी कॉलेज में है और आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं, like, uh, B E, M E, B Pharm, M Pharm, B Arch, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं, अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों का ऑफलाइन क्लास परसों से, मतलब इस मंडे से ही 8 तारीख से खुल जाएंगे। मतलब पहले की तरह आप कॉलेज में जाके पढ़ सकते हैं। The class size is to be arrange depending on the number of students and the requirement of the subject so that the social distancing between two students can be maintained as per UGC guidelines and the seating arrangement will be done in zigzag manner. तो गाइस देखिए यहाँ पे क्या बोला है कि क्लास की साइज जो है वो नंबर ऑफ स्टूडेंट पे डिपेंड करेगी, बट पहले जैसे होता था कि एक क्लास में 40 स्टूडेंट, 60 स्टूडेंट, 80 स्टूडेंट बैठते थे, उस तरह से नहीं होगा। एक क्लास में नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो कम बैठेंगे। और कैसे होगा कि जिगजैग में, मतलब देखिए, मतलब किस तरह से होगा, जैसे फर्स्ट बेंच में जो स्टूडेंट, एक बेंच में लगभग एक ही स्टूडेंट बैठेगा और फर्स्ट बेंच में जो स्टूडेंट बैठा है अगर वो राइट साइड बैठा है, लेफ्ट साइड में जो स्टूडेंट बैठेगा वो, अ, लेफ्ट साइड, थर्ड में अगेन राइट साइड, फोर्थ में लेफ्ट साइड, इस तरह से जिगजैग मैनर में बैठा जाएगा ताकि जितना हो सके दो स्टूडेंट के बीच का डिस्टेंस मैक्सिमम हो और एक स्टूडेंट दूसरे स्टूडेंट के टच में ना आए। थर्ड पॉइंट में लिखा है if the hostel facility is provided then presently maximum 2 students per room to be allocated in the hostel. तो देखिए गाइस, यहाँ पे हॉस्टल के लिए यहाँ पे क्लियरली लिखा है that if the hostel facility is provided. तो आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हॉस्टल के बारे में पूछते हैं कि हॉस्टल खुलेगा या नहीं, तो इधर ये सर्कुलर से भी यही क्लियर हो रहा है कि if hostel facility is provided, उसका मतलब हॉस्टल आपका यहाँ पे कॉलेज खुल रहा है इसलिए हॉस्टल भी खुलेगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। ये आपके कॉलेज पे डिपेंड करता है कि अगर आपके कॉलेज के जो हायर अथॉरिटीज़ है अगर वो लोग चाहे तो हॉस्टल अभी खोल सकते हैं, वरना नहीं, तो वो आपको आपके कॉलेज से कंफर्म करना पड़ेगा। और अगर आपके हॉस्टल्स भी खुल जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन के साथ खोलना पड़ेगा। और मेन रेस्ट्रिक्शन जो यहाँ पे दिया है वो ये है कि आपके हॉस्टल में हर एक रूम में मैक्सिमम दो जन रह सकते हैं, दो जन से ज़्यादा नहीं रह सकते एक रूम के अंदर। तो वही इन्होंने गवर्नमेंट ने यहाँ पे गाइडलाइन दे दिया है। तो अगर आपको हॉस्टल फैसिलिटी मिल भी रहा है तो भी इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि एक रूम में दो स्टूडेंट से ज़्यादा आप लोगों को नहीं रहना, ठीक है। Fourth point is it is mandatory for all the stakeholders to follow the guidelines given by the government time to time. तो गवर्नमेंट ऑफ गुजरात मतलब गवर्नमेंट की तरफ से अभी कॉलेजेस स्टार्ट तो हो रहे हैं, बट जिस जिस तरह से गाइडलाइंस दिए जाएंगे वो सारे गाइडलाइंस आपको फॉलो करने पड़ेंगे। अब देखिए कुछ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जो गाइडलाइंस है वो मैं यहाँ पे क्विकली बता देती हूँ। फेस मास्क कंपलसरी होगा, मास्क या रुमाल या किसी तरह से भी आपको फेस कवर करके रखना है कंपलसरी। सेकेंडली आपको फ्रीक्वेंटली हाथ धोते रहना है सोप से, आपको सैनिटाइजिंग सैनिटाइज़र यूज़ करना है कंटिन्यूसली, अपने हैंड्स को सैनिटाइज रखना है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी है। उसके अलावा अगर कफिंग या स्नीजिंग हो रही है तो आपको हैंडकरचीफ या रुमाल से ढक के आपको, मतलब अगर कफिंग या स्नीजिंग हो रही है तो आपको उसका प्रॉपर ध्यान रखना है ताकि आपके आसपास कोई भी इन्फेक्ट ना हो उसकी वजह से। अगर बाई चांस आप बीमार है, मतलब अगर कोविड तो नहीं बट अगर नॉर्मल आपको सर्दी खांसी बुखार जैसा कुछ है तो भी आपको सामने से जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं उनको बता देना है। आपको अगर ऐसा कुछ है तो थोड़े दिनों के लिए आपको स्कूल नहीं जाना, कॉलेज नहीं जाना, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा स्प्लिटिंग इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड, मतलब ओपन में थूकना इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड, ऐसा नहीं करना, चाहे वो स्टूडेंट्स हो, फैकल्टीज़ हो, आपके वहाँ पे कोई और हेल्थ केयर वर्कर्स हो, पियोन्स हो, बट सबको ये चीज़ का ध्यान रखना है that spitting is strictly prohibited. और एक और चीज़ जो बहुत कंपलसरी है वो है कि जो भी कैंपस में प्रेजेंट हो, चाहे वो फैकल्टीज़ हो, स्टूडेंट्स हो, सबको कंपलसरी अपने मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल्ड रखना है और उसको एक्टिव रखना है। तो ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो सारे स्टूडेंट्स को ध्यान में रखना है। और ये सबके साथ परसों से ही मंडे से फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के कॉलेजेस खुल जाएंगे। बट हाँ, ये जो सर्कुलर है इसमें इतना क्लियरली इन्होंने दिया नहीं है कि ऑनलाइन क्लासेस भी स्टार्ट रहेंगे या नहीं, बट जो नॉर्मल न्यूज़ हमें मिल रही है वो इसी तरह से मिल रही है कि ऑनलाइन क्लासेस भी स्टार्ट रहेंगे। तो जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस कंटिन्यू करना चाहते हैं, रिस्क नहीं लेना चाहते, वो लोग ऑनलाइन क्लासेस कंटिन्यू कर सकते हैं। और जो स्टूडेंट्स कॉलेज जाना चाहते हैं पहले की तरह, वो कॉलेज जाना स्टार्ट कर सकते हैं। So that's all for today. अगर आपको और कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। We can try to help you out. Thank you so much.